हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-02 आधुनिक विश्व मॉडर्न वर्ल्ड के थर्ड यूनिट को पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम उसके इंपॉर्टेंट टॉपिक, किस तरह के क्वेश्चंस हैं उसके बारे में बात करेंगे, Exam में कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उसके बारे में समझेंगे और आंसर हम कैसे लिखें जिससे हमारे अच्छे नंबर मिले इसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। ये वीडियो एक शॉर्ट वीडियो होने वाली है जिससे हमें जल्दी समझ में आएगा। बट वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी स्टूडेंट से एक रिक्वेस्ट है, सारा यूनिट देखें, एक भी यूनिट मिस करोगे तो आगे आने वाली यूनिट आपको समझ में नहीं आएगा। अभी तक मैं दो यूनिट करवा चुका हूँ। चलिए हम अपना यूनिट थर्ड स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो के अंदर में। दोस्तों, सबसे पहले मैं यूनिट थर्ड के बारे में बात करूँ तो यूनिट थर्ड के अंदर में हम आधुनिक राज्य और राजनीतिक व्यवस्था के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, मॉडर्न जो स्टेट है उसके बारे में। टोटल इसके अंदर में चार चैप्टर आते हैं, सात से लेकर हम दस तक के सारे चैप्टर कवर करेंगे। देखो, सबसे पहला अगर हमारा चैप्टर है वो नौकरशाही व्यवस्था को लेकर है, जिसके अंदर में क्वेश्चंस कैसे बनते हैं। नौकरशाही व्यवस्था एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसके अंदर में क्वेश्चन कैसे बनेंगे तो नौकरशाही व्यवस्था क्या है, इसके अंदर में ट्रेड यूनियन के अंदर में क्या इनका रोल रहता है, ट्रेड यूनियन व्यापार संघ जो होता है उसके अंदर में नौकरशाही व्यवस्था का क्या रोल है उसको लेकर एक क्वेश्चन बन जाता है। या फिर पूछ लिया जाता है कि नौकरशाही व्यवस्था का राज्य के अंदर में या राज्य सत्ता के अंदर में किस प्रकार का रोल है, इन्वॉल्वमेंट है, उस तरह का क्वेश्चन बनता है। तीसरा तरीका यहाँ पे क्वेश्चन पूछने का ये हो जाता है कि नौकरशाही व्यवस्था को ब्रिटेन के संदर्भ में समझाइए या फिर फ्रांस के संदर्भ में समझाइए या फिर सोवियत संघ के संदर्भ में समझाइए। इस तरह से इस वाले चैप्टर के अंदर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब नौकरशाही व्यवस्था है क्या, तो एक सरकार का कार्यकारी अंग है जिसको हम नौकरशाही व्यवस्था के तौर पर देखते हैं। जो सरकार का कुछ भी नीति होता है उसको पालन करवाना, उसको लागू करवाना, ठीक है, उसको इम्प्लीमेंट करवाने का कार्य करता है। एक तरह से कार्यकारी नीति उसका अंग है। ठीक है, I S I P S officer होते हैं, पुलिस ऑफिसर होते हैं, जो बड़े व्हाइट कॉलर रैंकिंग के जो ऑफिसर्स होते हैं वो सारे नौकरशाही व्यवस्था के अंदर में आते हैं। अगर आप बात करो इसके अंदर में ट्रेड यूनियन वाले के अंदर में, तो ट्रेड यूनियन जैसे एक व्यापार संघ है, ठीक है, तो व्यापार संघ के अंदर में नौकरशाही व्यवस्था किस प्रकार से वर्क करता है, तो व्यापार संघ सही तरीके से चल रहा है या नहीं चल रहा है, उसके अंदर में सभी को सभी का राइट मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, ठीक है, सभी तरह का राइट्स जो उसके साथ किसी के साथ गलत चीज़ें तो नहीं हो रही हैं, उन सभी की चीज़ों को रेगुलेट करने के लिए, बाजार संघ को रेगुलेट करने के लिए, ट्रेड यूनियन को रेगुलेट करने के लिए नौकरशाही व्यवस्था का इन्वॉल्वमेंट ट्रेड यूनियन के अंदर में देखा जाता है। वहीं पर अगर आपका क्वेश्चन बन जाए राज्य से संदर्भ में, तो राज्य के अंदर में सरकार द्वारा कोई भी रूल रेगुलेशन पास किया गया, किस तरह से वो आगे हर एक तबके तक पहुंचे, ठीक है, सही तरीके से लागू हो, कोई भी योजना या फिर जो भी चीज़ें हैं सरकार की वो किस तरह से सभी वर्ग तक पहुंचे, इसकी जिम्मेदारी नौकरशाही व्यवस्था के ऊपर में होती है जो राज्य को चलाने का कार्य करती है। ठीक है, तो यहाँ पर आप इस तरह से बता सकते हो। बाकी जो इसमें क्वेश्चन बनते हैं ब्रिटेन के संदर्भ में, फ्रांस के संदर्भ में, सोवियत संघ के संदर्भ में वहाँ पे आपको ये बताना है कि वहाँ पर जो नौकरशाही व्यवस्था थी किस प्रकार की थी। कई बार कंपैरिजन भी आ जाता है कि ब्रिटेन और फ्रांस का नौकरशाही व्यवस्था को लेकर कंपैरिजन कीजिए, तो दोनों जगह के नौकरशाही व्यवस्था का कंपैरिजन करना है। ये सिंपल सा इस वाले यूनिट के अंदर में सेवन चैप्टर के अंदर में एक क्वेश्चन बनता है। अगला चैप्टर की मैं बात करूं लोकतांत्रिक राजनीति के अंदर में क्या क्वेश्चन बनता है, तो लोकतांत्रिक राजनीति के अंदर में तीन से चार टॉपिक इंपॉर्टेंट है। कौन कौन से टॉपिक आते हैं यहाँ पे? सबसे पहला आता है लोकतंत्र के लोकतांत्रिकरण। ठीक है, यहाँ पे बन जाता है कि भैया लोकतंत्र का लोकतांत्रिकरण बताइए क्या है, लोकतांत्रिकरण है क्या, ये आ जाता है। अब देखो लोकतांत्रिकरण क्या होता है कि जहां पर लोगों के अधिकार की बात कर रहे होते हैं। ठीक है, अगर लोकतांत्रिकरण को प्रजातांत्रिक व्यवस्था भी बोल दिया जाए ना तो भी सेम ही है। ठीक है, रीजन क्या है, पर लोक और प्रजा दोनों सेम ही होता है, दोनों वर्ड सिमिलर है, पर कई बार कंफ्यूज जाते हैं कि यार हमें तो लोकतांत्रिक पढ़ा था, यहाँ पे प्रजातांत्रिक आ गया, दोनों सेम है। जहां पर हम लोगों के मूलभूत अधिकारों की बात करते हैं, स्वतंत्रता समानता की बात करते हैं, जहां पे समृद्धि की बात करते हैं, लोकतांत्रिक व्यवस्था से क्या होता है कि लोग समृद्ध होते हैं, जनता क्या होती है आगे बढ़ती है, इस तरह की जब चीज़ें होती है ना तब उसे हम लोकतांत्रिक व्यवस्था के अंदर में रखते हैं। ठीक है, यहाँ पे इसी चैप्टर के अंदर में जो दूसरा टॉपिक आता है, जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, पूछा जाता है एग्जाम में, लोकतंत्र की चुनौतियां या फिर चिंताएं। ठीक है, लोकतंत्र के सामने में कौन कौन सी चिंताएं हैं, तो भाई सबसे बड़ी चिंता होती है लिंग भेद की चिंता। सभी को बराबर हक नहीं मिलता, लड़का आगे बढ़ रहा है, लड़की आगे बढ़ रही है, मतलब हक जो बराबर होना चाहिए ना, इक्वल होना चाहिए, वो नहीं है। लिंग भेद अभी भी देखने के लिए मिलता है, चाहे आप अमेरिका चले जाओ जो अपने आप को बहुत ज़्यादा विकसित मानते हैं, चाहे आप भूटान आ जाओ, चाहे भारत आ जाओ, किसी भी देश में आ जाओ, वहाँ पे लिंग भेद सबसे ज़्यादा देखने के लिए मिलता है। भूमंडलीकरण, जो आपका वैश्विकरण की हम बात करते हैं, ग्लोबलाइजेशन की बात करते हैं, इसके कारण से भी लोकतंत्र के समक्ष एक चुनौती उपस्थित हो जाती है। ठीक है, तो ये भी एक चीज़ें रहती है। जैसे मान लो ट्विटर के ऊपर में अक्सर आपने देखा होगा पीछे कुछ समय पहले, ठीक है, जब हमारे सूचना एवं प्रसारण मंत्री रविशंकर प्रसाद थे तो ट्विटर को लेकर बहुत ज़्यादा बवाल चल रहा था। तो ये भौगोलिकरण के कारण से, भूमंडलीकरण, भौगोलिकरण, ठीक है, या फिर वैश्वीकरण के कारण से ट्विटर जैसी कंपनियां भारत के अंदर वर्क करती है, जो कई बार हमारे लोकतंत्र के लिए चुनौती पेश कर जाती है। ठीक है, समझ में आता है दोस्तों, ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक रह जाता है। साथ साथ में एक टॉपिक ये भी रहता है कि लोकतंत्र की सीमाएं क्या हैं। तो बहुत सारे जो विचारक थे या इतिहासकार थे या जो दृष्टि जो दूरदर्शी थे, उन्होंने ये माना, मतलब वो समर्थन में नहीं थे, लोकतंत्र के समर्थन में थे नहीं थे, तो उन्होंने उसकी कमियां ढूंढी। जैसे समाज के अंदर में बहुत ज़्यादा अशिक्षितता बढ़ना, ठीक है, बेरोजगारी, भुखमरी, ये सारी चीज़ें बढ़ना। तो वो एक ये मानकर चलते हैं सारे इतिहासकार कि लोकतंत्र के सामने सारी चुनौतियां हैं, ठीक है, ये चिंताएं हैं, सीमाएं हैं, जिसको लोकतंत्र क्रॉस नहीं कर पाती, उसको डेवलप नहीं कर पाती है, विकसित नहीं कर पाती है, वो उसकी कमियां को दर्शाता है। ये कई सारे इतिहासकारों का मानना था। तो इस वाले चैप्टर के अंदर में टोटल चार टॉपिक आ जाते हैं जो इंपॉर्टेंट है। अगर हम नौवें चैप्टर की बात करें, आधुनिक राज्य और जन कल्याण के बारे में, तो इसके अंदर में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक बनता है, ठीक है, कल लोक कल्याणकारी राज्य का। लोक कल्याणकारी राज्य क्या है? जहां पर लोगों को एक राज्य के अंदर में जन कल्याण की भावना उत्पन्न हो, सुख समृद्धि मिले, ठीक है, वो फले फूले आगे बढ़े, वो लोक कल्याण राज्य कहलाता है। जन कल्याण लोक कल्याण राज्य कहलाता है। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कल्याणकारी राज्य क्या है, इस तरह से क्वेश्चन बनकर आ जाता है, तो आप अच्छे से आंसर लिख सकते हो। जहां पर मतलब आपको खुशी का एहसास हो रहा है यार, अच्छे से बढ़ रहे हो, आगे समृद्ध हो रहे हो, ठीक है, वो लोक कल्याणकारी राज्य कहलाता है। ठीक है, समझ में आ रहा है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर राष्ट्रवाद से लेकर आ जाता है कि राष्ट्रवाद है क्या। ठीक है, क्वेश्चन ये बनता है राष्ट्र और राष्ट्रवाद क्या है बताइए। ठीक है, राष्ट्रवाद है क्या? जब किसी व्यक्ति का जो भावना है राष्ट्र के प्रति उभर कर आता है, ठीक है, तो उसे हम राष्ट्रवाद कहते हैं। जहां पर वो इंपॉर्टेंस देता है अपनी जगह को कि ये मेरा जगह है, ये मेरे लिए है, ठीक है, वहां पे जब हम राष्ट्र की भावना को इंपॉर्टेंस देते हैं ना, ठीक है, देश को इंपॉर्टेंस देते हैं, तो राष्ट्रवाद कहलाता है। अब राष्ट्र का निर्माण कैसे होता है? तो देखो, आपने पहले टॉपिक पढ़ा कि भैया पुनः जागरण हुआ था, लोगों को जागरण जागृति आई, ठीक है, उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई, ज्ञानोदय, ठीक है। उसके बाद आपने पढ़ा राज्य का निर्माण कैसे हुआ। राज्य का निर्माण हुआ तो राज्य के बाद भाई उसके अंदर में राष्ट्र की भावना भी तो आएगी ना, देश के प्रति अगर कुछ अच्छा कर रहा है तो राष्ट्र की भावना है, राष्ट्रवाद की भावना है, तो इस तरीके से ये लिंक है सारे चैप्टर एक दूसरे से, ठीक है, समझ में आ गया दोस्तों। तो यहाँ पर ये वाला टॉपिक आप अच्छे से कर सकते हो। वहाँ पे आपको सिर्फ इतना बताना है कि राष्ट्रवाद होता क्या है, राष्ट्र होता क्या है, आप अच्छे से इसको एक्सप्लेन कर सकते हो। तो ये चारों टॉपिक यूनिट तीन में थी, ठीक है, यूनिट तीन हमने कंप्लीट किया। और यूनिट फोर की वीडियो चाहिए कमेंट कीजिए, अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा रहेगा तो मैं यूनिट फोर की वीडियो बनाऊंगा और फटाफट डालूंगा, जिससे आपको भी हेल्प मिले, मुझे भी मोटिवेशन मिले, अच्छे से मैं कर सकूं। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, और आपके रिस्पॉन्स ही बताएंगे मुझे कि कितनी मुझे वीडियो अपलोड करनी है। तो friends thank you so much for watching me, bye bye, take care, all the best.